तो hey guys, welcome to Unbox Chayan and I am back with my another video. तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Oppo F eleven Pro के बारे में। तो Oppo का F eleven Pro जो स्मार्टफोन होगा थोड़ा सा बजट रेंज के अंदर लॉन्च होगा एंड इस स्मार्टफोन में आपको बैक साइड में triple camera setup and front में water drop type notch setup देखने को मिलेगा। बैक साइड जो होगा आपको थ्री डी फॉग ग्लास का फिनिशिंग देखने को मिलेगा एंड बैक साइड में भी आपको Oppo का ब्रांडिंग देखने को मिलेगा। फ्रंट की बात करो तो फ्रंट में आपको बेजल चेन बहुत ही कम देखने को मिलेगा, जिसके वजह से यहाँ पर आपको फुल व्यू डिस्प्ले प्रॉपरली देखने को मिलेगा। एंड जो डिस्प्ले होगा आपको O L E D display देखने को मिलेगा, इसके वजह से इसका जो फील होगा बहुत ही ज्यादा बेटर होगा। एंड O L E D display जो होता है I P S L C D panel से बहुत ही ज्यादा बेटर है। तो यहाँ पर आपको colour reproduction and colour saturation बहुत ही परफेक्ट देखने को मिलेगा as compare to I P S L C D panel. तो इस वीडियो में मैं आपका सारे डाउट क्लियर करूंगा Oppo F eleven Pro के बारे में, बताऊंगा इसका price, specification, launching date and उसके साथ बताऊंगा इसका डिजाइन कैसा होगा। So without wasting any more time, let's get started. तो सबसे पहले बात करूं स्मार्टफोन का डिजाइन के बारे में, तो बैक साइड में आपको थ्री डी फॉग ग्लास का फिनिशिंग देखने को मिलेगा, जिसके वजह से आपको डुअल टोन फिनिश आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा एंड उसके साथ आपको ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलेगा एंड आपको एक एल ई डी फ्लैश भी देखने को मिलेगा। बैक साइड में कोई भी फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को नहीं मिलेगा, इसके वजह से स्मार्टफोन में आपको देखने को मिलेगा in display fingerprint sensor. And ये जो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर होगा ये optical in display fingerprint sensor होगा, तो यहाँ पर थोड़ा बहुत बजट कटिंग हो जाता है। तो आप बात करो स्मार्टफोन के फ्रंट साइड के बारे में, फ्रंट में आपको water drop type tiny little notch setup देखने को मिलेगा। नॉच के अंदर आपको camera setup, earpiece and notification light देखने को मिलेगा। नीचे के जो बेजल चेन होगा आपको बहुत ही कम देखने को मिलेगा, तो यहाँ पर जो फोन होगा बहुत ही ज्यादा बेटर होगा। तो आप बात करो स्मार्टफोन का Specifications के बारे में, तो सबसे पहले बात करो स्मार्टफोन के डिस्प्ले की, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा six point four inch full H D plus O L E D display panel. यहाँ पर जो एस्पेक्ट रेशियो होगा आपको देखने को मिलेगा nineteen point five is to nine का एस्पेक्ट रेशियो। तो ये जो डिस्प्ले होगा बहुत ही ज्यादा बेस्ट आपको देखने को मिलेगा। कलर सैचुरेशन डिटेलिंग आपको बहुत ही बेटर देखने को मिलेगा इस डिस्प्ले के अंदर। तो आप इस डिस्प्ले में मूवीज एंजॉय कर सकते हो, गेम खेल सकते हो। तो ओवरऑल जो स्मार्टफोन होगा बहुत ही ज्यादा मस्त होने वाला है। ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करूँ तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन जो कि है Android nine point zero and custom आपको देखने को मिलेगा ColorOS five point two on the top. तो इस स्मार्टफोन का जो यूजर एक्सपीरियंस होगा बहुत ही ज्यादा स्मूथ होगा, तो कोई भी आपको लैग देखने को नहीं मिलेगा इस स्मार्टफोन के अंदर। आप बात करूँ इस स्मार्टफोन के प्रोसेसर के बारे में, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सेवन टेन का प्रोसेसर, जो कि है बहुत ही पावरफुल प्रोसेसर एंड ये जो प्रोसेसर है ना फाइव जी सिग्नल को भी सपोर्ट करता है। तो ये जो स्मार्टफोन होगा फाइव जी के ऊपर बेस्ड होगा एंड उसके साथ आपको डुअल फोर जी सेटअप भी देखने को मिलेगा and dual VoLTE setup देखने को मिलेगा।
बट ये कंफर्म नहीं है जब लॉन्च होगा फाइव जी के अंदर आएगा कि नहीं आएगा। रैम वेरिएंट की बात करो तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा दो रैम वेरिएंट, जो कि है six G B RAM and eight G B RAM variant. Six G B RAM के ऊपर आएगा सिक्सटी फोर जी बी का internal storage and eight G B RAM के ऊपर आएगा one twenty eight G B का internal storage and internal storage जो है एक्सपेंड कर सकते हो। तो आप बात करो स्मार्टफोन के Camera सेटअप के बारे में तो बैक साइड में आपको ट्रिपल Camera सेटअप देखने को मिलेगा। यहाँ पर जो प्राइमरी Camera होगा वो होगा एटीन मेगापिक्सल का, सेकेंडरी Camera आपको देखने को मिलेगा फाइव मेगापिक्सल का एंड टू मेगापिक्सल का आपको डेप्थ सेंसिंग Camera देखने को मिलेगा। एंड इस Camera के हेल्प से आप किसी भी इमेज को थ्री डी में कन्वर्ट कर सकते हो, तो ये बहुत ही बढ़िया बात है जो कि आपको देखने को मिला था Oppo R seventeen Pro के अंदर। तो वो जो स्मार्टफोन था ना बहुत ही बेटर स्मार्टफोन था Camera के हिसाब से। एंड बैटरी की बात करूँ तो Oppo F eleven Pro के अंदर आपको देखने को मिलेगा फोर थाउजेंड मिली एम्पियर का ह्यूज बैटरी एंड उसके साथ आपको फास्ट चार्जिंग फीचर भी देखने को मिलेगा। एडिशनल फीचर की बात करूँ तो यहाँ पर आपको टाइप सी पोर्ट देखने को मिलेगा, three point five millimeter audio headphone jack देखने को मिलेगा, wifi, Bluetooth and other sensor की बात करूँ तो यहाँ पर आपको प्रॉक्सिमिटी सेंसर देखने को मिलेगा, एक्सेलेरोमीटर सेंसर देखने को मिलेगा, जायरोस्कोप मिलेगा, लाइट सेंसर देखने को मिलेगा। तो सभी कुछ सेंसर ओवरऑल आपको इस स्मार्टफोन में देखने को मिलेगा। एंड ये जो स्मार्टफोन होगा आपको तीन कलर वेरिएंट में देखने को मिलेगा, जो कि है blue, black and red variant. And launching date की बात करूँ तो यहाँ पर ये जो स्मार्टफोन होगा आपको फरवरी या मार्च के अंदर देखने को मिलेगा। एंड जो प्राइस होगा उसका कुछ कंफर्मेशन नहीं है, बट मुझे जो लगता है अंडर ट्वेंटी थाउजेंड के अंदर आपको स्मार्टफोन देखने को मिलेगा। तो यही है आज का video Oppo F eleven Pro के बारे में कुछ लीक्स एंड रूमर्स। तो वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, कमेंट करना मत भूलना। एंड आपने इस चैनल पे पहली बार आए हो तो जाके सब्सक्राइब मारो, नोटिफिकेशन बेल को दबा दो। एंड उससे पहले आप मेरे इंस्टाग्राम या फेसबुक पे फॉलो नहीं किया तो जाके फॉलो कर सकते हो, लिंक आपको नीचे देखने को मिलेगा। तो see you guys in my next video.